ओढ़नी डैम पहुंचे जल संसाधन मंत्री संजय झा ने कहा कि यहां पर्यटन को बढ़ावा दिया जाएगा। एक हाईटेक आईबी का निर्माण कराया जाएगा ताकि पर्यटक रात्रि विश्राम कर सके। साथ ही कहा कि बदुआ डैम इको टूरिज्म के रूप में विकसित किया जाएगा। जिलाधिकारी सुहर्ष भगत के नेतृत्व में यहां बेहतरीन तरीके से वोटिंग की व्यवस्था की गई है। मंत्री ने बताया कि इस बीच ढाई एकड़ जमीन पोटेंशियल पर्यटन के लिए बहुत ही उपयोगी साबित होगी, जिस पर जिलाधिकारी से बात की गई है। जल्द ही उस पर पहल की जाएगी। बताया गया कि राज्य की नदियों में गाद की बड़ी समस्या है, सरकार इस पर काम कर रही है। उन्होंने बताया कि जनवरी माह में Bounsi प्रखंड के Chandan डैम से गाद निकालने का काम शुरू हो जाएगा। मालूम हो कि इसकी स्वीकृति राज्य सरकार ने दे दी है। भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी ने बताया कि सांसद गिरधारी यादव ने तारापुर एवं banka की कई समस्याओं को रखा है, जिसमें गेस्ट हाउस, जल संसाधन को लेकर सरकार हर संभव काम करने का प्रयास कर रही है। इसके लिए अधिकारियों से बातचीत की गई है। पर्यटन के क्षेत्र में सभी डैम को विकसित किया जाएगा। इससे पहले मंत्री ने बोटिंग का आनंद उठाया। स्थानीय विधायक सह पूर्व मंत्री रामनारायण मंडल, सांसद गिरधारी यादव सहित अन्य अधिकारी साथ में मौजूद थे। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के पहले चरण में होने वाले banka के Dhoraiya प्रखंड के बटसार पंचायत से मुखिया पद के लिए इंद्रदेव मंडल ने नामांकन पर्चा दाखिल किया। इससे पहले नामांकन के लिए बटसार स्थित अपने घर से इंद्रदेव मंडल अपने समर्थकों और शुभचिंतकों के साथ पूरे पंचायत का भ्रमण कर पंचायत के लोगों से आशीर्वाद प्राप्त किया और उसके बाद अपने काफिले के साथ Dhoraiya प्रखंड कार्यालय पहुंचकर अपना नामांकन पर्चा भरा। इस दौरान मुखिया प्रत्याशी इंद्रदेव मंडल ने कहा कि अगर जनता ने चाहा तो वे जात पात से ऊपर उठकर कार्य करते हुए पंचायत को जिले का सबसे विकसित पंचायत बनाएंगे। नामांकन शोभा यात्रा के दौरान देवेंद्र भारती, डब्लू सिंह, पंकज वर्मा सहित सैकड़ों ग्रामीण मौजूद थे।
दलित और पिछड़े पंक्ति में जो पिछड़ा हुआ आदमी है उसको आगे लाने का प्रयास करूंगा। प्राथमिकता शिक्षा में आगे और जो नली गली योजना में नहीं काम हो रहा है उसको तेजी से आगे बढ़ाएंगे।
और क्या आप अपने जनता को क्या कहना चाहिएगा?
मैं अपने जनता कहता हूं कि मैं जब जीत के आऊँगा तो सभी का विकास करेंगे, भेदभाव भुला करके और सबके साथ रह करके जो जो जनता कहेगी उसी के काम कहने के मुताबिक काम करूंगा।
अभी क्या विकास नहीं हुआ है आपके?
अभी मेरे विकास में सिर्फ लूट हुआ है, विकास नहीं हुआ, लूट हुआ है पाँच साल तक।
amarpur शहर के वार्ड नंबर 10 स्थित व्यापार मंडल के राइस मिल में स्थानीय चौकीदार महेंद्र यादव के द्वारा संदिग्ध अवस्था में दो युवक को पकड़कर थाने में सूचना दी। पकड़ा गया युवक काशी खंड महादलित टोला निवासी भिखारी मांझी एवं संतोष मुसहर बताया गया। मामले को लेकर चौकीदार महेंद्र यादव ने बताया कि मिल की देखभाल के लिए मिल में तीन चौकीदार की प्रतिनियुक्ति की गई है। सोमवार की सुबह मिल के अंदर दो युवक लोहे की सामान की चोरी कर रहे थे, जिसे पकड़कर थाने में सूचना दी गई। सूचना मिलने पर थाने से पुलिस घटनास्थल पर पहुंचकर दोनों युवकों को गिरफ्तार कर ली। थानाध्यक्ष मोहम्मद सफदर अली ने बताया कि दोनों युवकों से पूछताछ किया जा रहा है।
संतोष।
संतोष की?
मूसा।
दोनों घर?
सर नहीं रे।
दोनों घर? काशी खान। हाँ, कै दिन से यहाँ चोरी चपाटी करे लो?
नहीं हम नहीं जाना छियै।
तो कै दिन तो कैसे धरे लगे?
हमहूँ नहीं जाने। वो सब लेडीज के देख सब लोहा चोरा। तब हम देखें आ लकड़ी लेना पाँच किलो हम लकड़ी लेते हैं मात्र ओकरे में पकड़ा गया।
हाँ, लकड़ी में छै गोदामो में लकड़िए एलै रे।
Fullidumer थाना क्षेत्र के कैथा गांव में ससुराल आए एक शख्स की संदेहास्पद स्थिति में मौत हो गई। 35 वर्षीय मृतक Sambhuganj थाना अंतर्गत पोखरी गांव का पप्पू यादव बताया जा रहा है। थानाध्यक्ष आलोक कुमार ने मृतक की पत्नी प्रियंका देवी के बयान पर थाने में प्राथमिकी दर्ज कर सबको पोस्टमार्टम के लिए banka भेज दिया है। ग्रामीणों ने बताया कि शनिवार की शाम तक Fullidumer बाजार में देखा गया। रविवार को घटना की सूचना पाकर मृतक के भाई अवधेश यादव ने पुलिस को इसकी सूचना दी। सूचना पाते ही थानाध्यक्ष ने दल बल के साथ गांव के हरिकृष्ण यादव के घर पहुंचकर मामले की जांच की। जहां पुलिस को ग्रामीणों से जानकारी मिली कि मृतक एवं पत्नी के बीच बरसों से अनबन चल रहा था। इस बीच मृतक की पत्नी घर छोड़कर दिल्ली भी भाग गई थी। उसे तीन बच्चे हैं। बाद में दोनों के बीच पंचायती भी हुई। मृतक पक्ष का आरोप है कि पत्नी की वजह से ही इसकी हत्या कर दी गई है। पुलिस घटना को लेकर कई एंगल से पड़ताल में जुट गई है। banka जिला के भागलपुर दुमका मुख्य मार्ग पर एक बार फिर से हादसों का सिलसिला आरंभ हो गया है। पिछले दो दिनों के भीतर इस मार्ग पर Rajoun थाना क्षेत्र के दो महिलाओं की मौत वाहनों से कुचलकर हो गई। जिले का डेंजर जोन बना भागलपुर दुमका हाईवे पर लोग निकलने से भी सहम रहे हैं। इसकी वजह इस मार्ग पर लगातार हो रहे सड़क हादसे हैं। इस मार्ग पर ताजा सड़क हादसा रविवार को हुआ, जिसमें पैंसठ साल की एक बुजुर्ग महिला की एक हाईवा से कुचल जाने से मौके पर ही मौत हो गई। हादसा जिले के Rajoun थाना क्षेत्र अंतर्गत टेकनी गांव के समीप भागलपुर दुमका मुख्य मार्ग पर हुआ। महिला को कुचलने के बाद चालक हाईवा लेकर भाग निकला। इस हादसे के विरोध में क्षेत्र के ग्रामीण एवं महिला मृतक के परिजनों ने टेकनी के समीप बांस बल्ला और टायर लगाकर भागलपुर दुमका मुख्य मार्ग को जाम कर दिया। इस मार्ग पर वाहनों का यातायात ठप हो गया। फलस्वरूप बड़ी संख्या में वाहनों की लंबी लाइन घटनास्थल के दोनों ओर लग गई। हादसा एवं सड़क जाम की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और ग्रामीणों को समझा बुझाकर मुआवजे का आश्वासन देते हुए किसी तरह जाम हटवाने के लिए राजी किया। पुलिस के अनुसार इस हादसे में जिस महिला की मौत हुई उसका नाम बादो देवी है, जो समीप के श्यामपुर गांव निवासी महेंद्र यादव की पत्नी थी। पुलिस ने मृतका के शव को पोस्टमार्टम के लिए banka भेज दिया।
banka जिला के Bounsi प्रखंड में रविवार की दोपहर ढाई बजे जोरदार ठनका गिरने की आवाज से दलिया गांव निवासी दो महिला अचेत हो गई। प्राप्त जानकारी के अनुसार दलिया निवासी विजय यादव की 40 वर्षीय पत्नी रीना देवी अपने घर में बैठी हुई थी। अचानक से ठनका गिरने की आवाज सुनकर बेहोश हो गई। वहीं उसी गांव की निवासी पिंकू मांझी की 32 वर्षीय पत्नी झरनी देवी उर्फ झारो देवी भी अपने आंगन में बैठी हुई थी। उन्हें वज्रपात का हल्का झटका लगने से वहीं अचेत होकर गिर गई। दोनों महिला को परिजनों ने आनन फानन में नजदीकी रेफरल अस्पताल Bounsi ले गए, जहां ड्यूटी पर तैनात डॉक्टर उत्तम कुमार ने प्राथमिक उपचार किया और दोनों को खतरे से बाहर बताया। साथ ही उन्होंने दोनों महिला के परिजनों को यह भी आश्वासन दिया कि यदि किसी महिला को ज्यादा परेशानी हुई तो उन्हें मायागंज भागलपुर रेफर कर दिया जाएगा। Belhar सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में सोमवार के दिन कोरोना टीकाकरण लगवाने के लिए ग्रामीणों की अधिक संख्या के कारण काफी मशक्कत बनी रही। इस भीड़ को देखते हुए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के स्वास्थ्य कर्मी को काफी वैक्सीनेशन कराने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा। आमजनों की एक लंबी कतार लगी रही। लोग वैक्सीन लेने के लिए इन गर्मियों में भी लाइन में छाता लेकर खड़े होकर अपने नंबर आने का इंतजार करते रहे। केंद्र में वैक्सीन लेने आए ग्रामीणों में कोरोना गाइडलाइन का पालन देखने को नहीं मिला। जानकारी के अनुसार सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र Belhar में 1500 से अधिक वैक्सीनेशन का कार्य किया जा चुका है। वहीं स्वास्थ्य कर्मी भी आमजनों के जैसा परेशान नजर आ रहे हैं। बड़ी मशक्कत के साथ इस कोरोना वैक्सीन लेने के लिए लोगों की लंबी कतार लगी है। ग्रामीण इलाकों में खासकर महिलाएं कोरोना टीकाकरण के लिए भाग ले रही हैं, जबकि 500 से अधिक लोगों को वैक्सीनेशन नहीं मिलने के कारण वापस लौटना पड़ा था। वैक्सीनेशन का कार्य खरौंदा, साहिबगंज आदि जगहों पर भी हो रहा है।